हेलो दोस्तों, welcome back to again. आज मैं यहाँ पे पाँच पॉइंट में क्लियर करने वाला हूँ जो कि मुझे एस एम एस इंस्टाग्राम पे बहुत ज़्यादा मिल गया था और इसका मैं रिस्पॉन्स नहीं कर पाया आप लोगों को, लेकिन मैं यहाँ पे इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताना चाहता हूँ। तो पहला पॉइंट जो मैं यहाँ कवर करूँगा वो होगा, अगर आपने क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से EMI पर कोई सामान ख़रीद लिया है और वो ऑटोमेटिक कैंसिल हो गया है, या फिर आपने कैंसिल कर दिया है, या फिर flipkart वालों की तरफ से कैंसिल कर दिया गया है, लेकिन अभी तक आपको refund nhi mila है। नंबर दो, अगर आपका अकाउंट ब्लॉक हो चुका है, मतलब जो जिससे आप परचेज़ कर रहे हैं सामान को, अगर वो ब्लॉक हो चुका है और आप वहाँ पे ना तो कोई refund के लिए क्लेम कर सकते हैं और ना ही आप किसी रिप्लेसमेंट के लिए कर सकते हैं। नंबर थ्री, अगर आपको बैंक से कंफर्मेशन मिल गया है कि हमारे पास कोई पेमेंट नहीं आया है, refund नहीं आया है, विद विद स्टेटमेंट, अगर वो बैंक कहता है ऐसा नहीं, अगर आपके स्टेटमेंट में नहीं शो कर रहा है refund का डेट और टाइम जो flipkart ने आपको बताया है, तो नंबर चार, refund या रिप्लेसमेंट के लिए रिक्वेस्ट देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। नंबर पाँच, अगर सब कुछ करने के बाद आपको refund nhi mila तो मतलब बैंक की तरफ से प्रूफ मिल गया स्टेटमेंट के साथ नहीं मिला और flipkart वाला बोल रहा है या अमेज़न वाला बोल रहा है कि हमने दे दिया है, फिर भी नहीं मिला तो। तो आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, इन सभी पांच पॉइंट को मैं कवर करूंगा और आपका ही क्वेश्चन होगा और सारे वीडियो और लास्ट तक देखना तभी समझ में आएगा। और उससे पहले बता दूं, अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो आप प्लीज़ Subscribe करके ही जाना और लाइक कर दो और अपना कमेंट, अपना राय दे देना। तो चलिए शुरू करते हैं कि सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपका <clears throat> credit card से ले लिया है या डेबिट कार्ड से ले लिया है और आपने EMI करवा लिया है, इतने में आपका बैलेंस कट गया, डिडक्ट हो चुका है। यहाँ पे जैसे आपका बैलेंस अमाउंट डिडक्ट होता है, क्रेडिट कार्ड हो या डेबिट कार्ड हो, तो नेक्स्ट मंथ से EMI स्टार्ट हो जाता है। वो चाहे आपको प्रोडक्ट flipkart या अमेज़न दे या ना दे, आप तक पहुंचे या ना पहुंचे, आपका EMI कटना शुरू हो गया है। ये बता दूं तो इस केस में आप क्या करेंगे, आपको बैंक में फ़ौरन जाना है, अपने ब्रांच में, और उनसे कहना है कि जो मेरा EMI चल रहा है, जिससे हुआ है, मैंने इनिशिएट किया है, उसको आपको फोर्स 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 क्लोज्ड होता है, उसको आप क्लोज करना है। आप रिक्वेस्ट डालोगे बैंक मैनेजर को या कोई भी वहाँ पे होगा, आप पूछ सकते हो उनसे जाके। अगर वो बैंक वाला कहता है कि मुझे अभी तक refund नहीं आया है, या फिर मतलब जो भी अमाउंट है जो डिडक्ट हो चुका है flipkart वालों के, के लिए या फिर अमेज़न वालों के लिए, वो refund नहीं उनको आया है, तो लोग कहेंगे तब तक हम नहीं कर सकते। तो उनसे यही कहना है कि उन लोगों की तरफ से मिल चुका है आपको और रेफरेंस नंबर ये है जो आपको ट्रांजैक्शन नंबर मिलेगा, आपको बताना पड़ेगा वहाँ, ठीक है। अभी इतना आपको मतलब कि किसी भी हालत में आपको EMI फोर्स क्लोज करवाना पड़ेगा, वरना आपको महीने का देना पड़ेगा जो भी पेमेंट होता है, जो भी ईएमआई है, ठीक है। अगर नहीं होता, नहीं करता है बैंक वाला, क्लोज नहीं करते हैं, वो मैं, मैं लास्ट पॉइंट में कवर करूंगा, ठीक है। तो ये बात आप याद रख लें। दूसरा पॉइंट यहाँ पे है, अगर आपका अकाउंट ब्लॉक होता है तो अब इन केस में आप क्या करेंगे। इस केस में एक ही एक प्रॉब्लम हो सकता है, आपने बहुत बार refund के लिए इनिशिएट किया हो, रिप्लेसमेंट के लिए इनिशिएट किया हो, या फिर बहुत बार उसको मतलब कभी कोई प्रोडक्ट मंगाए नहीं हो, आप बार बार उसको ऑर्डर कर रहे हैं, इन केस में आपका हो जाता है। लेकिन ऐसे भी क्वेश्चन मेरे पास आए हुए हैं, ऐसा लोगों ने इंस्टाग्राम करके मुझे बताया कि जब हम refund के लिए इनिशिएट करते हैं, refund के लिए रिक्वेस्ट डालते हैं या फिर रिप्लेसमेंट के लिए हम डालते हैं, तो ये अकाउंट तुरंत ब्लॉक कर देते हैं ये लोग, ठीक है। इन केस में अगर ऐसा है तो वो लोगों की गलती है। अगर आपकी गलती होगी तो आप जानते होंगे, मैं उसमें नहीं कुछ जानता है, ठीक है, आप जानते होंगे कि गलती किसकी है। तो इन केस में क्या करना है, अगर आप जेन्युइन हो, आपको लगता है कि सच में वो मेरे साथ गलती हुई है, तो आप कंज्यूमर फोरम कोर्ट में आप कंप्लेन कर सकते हो कि ऐसा ऐसा मेरा है, क्योंकि आपका पैसा है, आपकी जिम्मेदारी बनती है थोड़ा सा उनको हेल्प करने की, ठीक है। फिर तीसरा पॉइंट यहाँ पे आता है, अगर आपको बैंक से कंफर्मेशन मिल गया है कि refund नहीं आया है, क्योंकि मेरे पास भी बहुत सारे एसएमएस आए हैं कि flipkart या अमेजोन वो रेफरेंस नंबर दे देते हैं कि ये जाओ, ये लेकर बैंक में जाओ, तो बैंक वाला बेवकूफ़ नहीं है। इवन मेरा प्रैक्टिकल ऐसा हो चुका है, इवन बैंक के स्टेटमेंट में भी शो करता है कि वहाँ पे नहीं आया है, कुछ भी नहीं वहाँ पे होता है, कुछ का मतलब कुछ भी नहीं होता है, कोई भी अमाउंट नहीं होता है, लेकिन फिर भी flipkart या amazon बोलता है कि नहीं हमने दे दिया है। अब वो लोग क्यों बोलते हैं, क्योंकि वो बोलते हैं कि हमारा मेरा सेलर मतलब कि सेलर ने कंफर्म किया है, ये रेफरेंस लो कर दो। यार ये सारा सा बेवकूफ़ी बनाते हैं वो लोग, सारा सा बेवकूफ़ होता है। तो इन केस में यही करना होगा कि अगर इन केस में जाते हो ना कंज्यूमर फोरम कोर्ट, तो वहाँ पर भी वो लोग जैसा ही फीडबैक पाते हैं उनको सेलर्स की तरफ से या फिर flipkart या amazon की तरफ से, तो वो डाल देते हैं वहाँ पे कंज्यूमर फोरम कोर्ट वाला सब पॉइंट डाल देंगे कि ये ऐसा ऐसा है। अब यहाँ पे आप क्या करेंगे वो मैं लास्ट पॉइंट में बताऊंगा, लेकिन अब यहाँ पे refund या रिप्लेसमेंट के रिक्वेस्ट देना चाहिए कि नहीं चाहिए। अब इस हालत में कि refund या रिक्वेस्ट, देखो अगर आपको प्रोडक्ट मिल चुका है और आप ले लिए, आप यूज़ कर रहे हो, मेरी मानना कि मतलब अगर जेन्युइन तरीके से उसमें कोई डिफेक्टिव नहीं है या किसी भी तरीके से आप अगर यूज़ करने लायक है, तो मेरी राय है कि आप यूज़ कर लो उसको। refund के लिए या रिप्लेसमेंट के लिए करोगे तो हाल वही होगा जो हो रहा है।
तो मेरी यही आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि उसको आप यूज़ कर लो। अगर आप बदलने की कोशिश करोगे या फिर देने की, refund लेने की, तो यही हालत होगा। अगर किसी भी तरीके से नहीं चलता है तो आप क्लेम कर सकते हो एज ए विश। फिर यहाँ के सब कुछ आपने कर लिया, सब कुछ आपने कर लिया ट्राई, refund nhi mila, रेफरेंस नंबर आपको flipkart वालों से मिल रहा है, amazon वालों से मिल रहा है, रेफरेंस नंबर आप जाके बैंक में लेकर जाते हो, बैंक कहता है कि मेरे पास नहीं आया है, मैं नहीं दे पाऊंगा या मैं कुछ नहीं कर सकता। अब आप बताइए, आपके पास बैंक है, आपके पास स्टेटमेंट है, वहां पे ब्लैंक है, बिल्कुल कुछ भी नहीं है, तब किसको सही करोगे, किसको सही मानोगे आप? जाहिर सी बात है कि आप डायरेक्ट जाके पकड़ोगे ना flipkart या स्नैपडील या amazon को, क्योंकि वो आपको बेवकूफ़ बना रहे हो, रेफरेंस नंबर दे के बेवकूफ़ बना रहे हैं। ये ऐसा क्यों कर रहे हैं रेफरेंस नंबर दे के, ट्रांजैक्शन नंबर दे के ना, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में कभी अगर आप लोगों की राय होगी तो मैं बताऊंगा। ये थोड़ा सा बोलते हैं ना, एक्सपोज करना होता है, बात ऐसा होता है, वो लोग करते हैं। लेकिन चलो ठीक है, दे देते हैं रेफरेंस नंबर, फेक ही सही या कुछ भी तरीके से सही, लेकिन एक टाइम का लिमिट होता है ना कि ये लिमिट का हमने कर दिया है वो जाएगा, मतलब कुछ अपने को संभालने तक का। लेकिन जब ओवर होता है, एक से दो महीना होता है, डेढ़ महीना होता है, एक मतलब टाइम से भी ज़्यादा होता है, तो कहीं ना कहीं कुछ तो लोचा होता है भाई। तब इस चीज़ को सॉल्व कैसे करेंगे आप, किस तरीके से है कि सब कुछ आपने कर लिया लेकिन आपको refund या रिप्लेसमेंट नहीं मिला है। तो ये चीज़ कंज्यूमर फोरम कोर्ट में सबसे लास्ट पॉइंट बता रहा हूँ, कंज्यूमर फोरम कोर्ट में आप जाके कंप्लेंट जब करोगे ना ऑनलाइन, तो आपको दोनों तरफ दोनों की राय लिखनी पड़ेगी। पहले ये राय मतलब पूरा ए टू जेड आपको लिखना पड़ेगा। इवन वहां पे अटैचमेंट भी होता है, आप अपना स्टेटमेंट भी वहां पे अटैच करोगे जो बैंक की तरफ से मिला है, मतलब बैंक ने आपको किया, बैंक ने आपसे मना किया कि मेरे पास नहीं आया इसलिए मैंने कुछ नहीं कर सकता हूं, ये आपको फोरम को बताना पड़ेगा। ये स्टेटमेंट लेके जाके वहां पे अटैच करके बताना पड़ेगा कि मैंने अटैच किया स्टेटमेंट को, यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया कि नहीं आया है, लेकिन रेफरेंस नंबर के हिसाब से flipkart amazon बोल रहा है कि हमने दे दिया है। अब महोदय जी या फिर जो कंज्यूमर फोरम कोर्ट है वो आप बताइए कि मैं किसको सही मानूं। बैंक तो कह रहा है कि नहीं आया फ्लैट डेट में, जो डेट flipkart और amazon बता रहे हैं उस डेट को नहीं आया, तो ये स्टेटमेंट देख लो नहीं आया, तो अब मैं क्या करूं। तब ये फोरम कोर्ट थोड़ा सा डीपली जाएंगे, डीप में जाएंगे, ये पता करेंगे एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है।
तो मेरे दोस्तों, मैं आपसे यही बताना चाहता हूँ कि थोड़ा सा दिमाग लगाओ और इस तरीके से बात उनसे करो, और यही लास्ट ऑप्शन है अगर किसी भी तरीके से आपको नहीं मिलता है तो। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और हेल्पफुल लगा होगा और आपको समझ में आई होगी सारी बातें। अगर नहीं आई फिर भी आप कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो, और रिक्वायरमेंट होगी किसी और भी वीडियो बनाने का तो आप मुझे कमेंट करके बता दो। तो लाइक कर दो, अगर नए हैं तो प्लीज़ आप Subscribe करके ही जाना। तब तक के लिए जय हिंद।